दोस्तों जैसे जैसे अभी टेम्परेचर बढ़ा है तो गर्मी की वजह से जो मेन इंसेक्ट सबसे ज़्यादा जो देखा जा रहा है, चाहे किसी भी सब्जी वर्गीय फसल हो, चाहे तरबूज है, चाहे खरबूजा है, अभी ये हमारे अनार के प्लांट्स हैं तो इनमें भी मैं आपको दिखाऊंगी। सबसे ज़्यादा जो इंसेक्ट देखा जा रहा है वो है लेडी बग या लेडी बीटल भी जिसे बोलते हैं, और लोकल भाषा में हमारे यहाँ पे दाल भी इसे कहते हैं। आपके वहाँ पे क्या कहते हैं comment करके ज़रूर बताना इस वीडियो के नीचे दोस्तों। तो ये देखिए इस टाइप का ये इंसेक्ट होता है। इसके लिए सबसे ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं किसानों के कि इसके लिए क्या स्प्रे करें मैम। तो दोस्तों इसके लिए स्प्रे आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और करें तो क्यों करें, नहीं करें तो क्यों नहीं करें, जानने के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुँचते रहें। तो दोस्तों ये हैं हमारे अनार के प्लांट्स, और अनार के प्लांट्स पे इतने ज़्यादा ये इंसेक्ट हैं, बहुत एक एक ब्रांच पे आपको तीन तीन चार चार नज़र आ रहे होंगे बिल्कुल पास पास में। ये देखिए कितने ज़्यादा एक ही जगह पे नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा। अभी जैसे ही ये गर्म इन्वायरमेंट हुआ है तो इस टाइम बहुत ज़्यादा इनका प्रकोप देखा जा रहा है, लगभग सभी फसलों में ये देखे जा रहे हैं। ये देखिए। अब दोस्तों इसके बारे में अगर थोड़ी जानकारी कवर करें तो इसकी पाँच हज़ार प्रकार की प्रजातियां दुनिया भर में होती हैं। अलग-अलग प्रजाति के ये इंसेक्ट होते हैं। तीन कलर में ये मोस्टली देखे जाते हैं, रेड, लाल, ऑरेंज और पीला। लेकिन इनकी मेन पहचान होती है सभी प्रजातियों, क्योंकि इनके ऊपर ये तीन ही कलर के होंगे और ब्लैक स्पॉट होंगे, काले काले से धब्बे होंगे। इस इंसेक्ट की ये मेन पहचान होती है। मोस्टली ये दोस्तों गर्मी के समय में ही ज़्यादा होता है, क्योंकि गर्म जलवायु में रहना ये ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए गर्मी अब जैसे जैसे गर्मी बढ़ी है तो इस इंसेक्ट का प्रकोप सभी फसलों में ज़्यादा देखा जा रहा है। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि इसके लिए आप किसी भी प्रकार के इंसेक्टिसाइड का यूज नहीं करना है, क्योंकि ये किसान मित्र इंसेक्ट है। क्यों है दोस्तों? क्योंकि एक तो सबसे इम्पोर्टेंट काम है कि ये पॉलिनेशन का काम भी करता है, पॉलिनेटर का काम भी ये करता है। सेकंड कि Aphids या फिर नरम शरीर वाले Aphids जैसे और इंसेक्ट होते हैं उनको खा करके ये जीवित रहता है, उनको खाता है, तो ये Aphids वगैरह को इस टाइप से ये कंट्रोल करता है। हमारी फसलों में स्पाइडर माइट्स को भी ये किल करता है, उसके साथ ही थ्रिप्स को भी ये कंट्रोल करता है। तो इस तरीके से यानी कि जो इंसेक्ट, ऐसे इंसेक्ट जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं उनको ये खा करके जिंदा रहते हैं, इसलिए ये किसान मित्र इंसेक्ट इसको कहा जाता है। तो अगर आप इस टाइप के इंसेक्ट देख रहे हैं, सिर्फ इस टाइप के, तो इनके लिए आप किसी भी टाइप का स्प्रे यूज ना करें दोस्त। ये बहुत ही यूजफुल हैं हमारे फसलों के लिए, बहुत ही अच्छे हैं, तो इनके लिए आप स्प्रे ना यूज करें।
दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।